जय हिंद, नमस्कार सभी साथियों का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, आज की क्लास में हम 30 INDIA Gk से संबंधित बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हैं, जो कि 2024 में होने वाले सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी फायदेमंद रहेंगे। तो सभी साथी वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो पर एक प्यारा सा LIKE और वीडियो को शेयर जरूर कर देना, और जिसने अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो वो साथी चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लेना। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। तो देखिए हमारा आज का फर्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य की सीमा चीन से जुड़ी हुई है? तो साथियों कौन सा राज्य है भारत का जिसकी सीमा चाइना के साथ लगती है? तो ऑप्शन देखिए, मणिपुर, नागालैंड, असम, अरुणाचल प्रदेश। तो साथियों जो चीन के साथ सीमा लगती है तो वो लगती है अरुणाचल प्रदेश की। तो ऑप्शन डी यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। अरुणाचल प्रदेश की जो सीमा है वो चाइना के साथ लगती है। अभी देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2 देखिए, कितने वर्ष के पश्चात राष्ट्रीय जनगणना होती है? तो भारत के अंदर जो राष्ट्रीय जनगणना होती है तो वो कितने सालों के बाद होती है, यानी कि कितने साल में एक बार होती है वो? तो ऑप्शन देखिए, ऑप्शन ए 10, ऑप्शन बी 5, ऑप्शन सी 3, ऑप्शन डी 25। तो भारत के अंदर जो राष्ट्रीय जनगणना होती है ना, तो वो हर 10 साल के बाद होती है। कितने साल के बाद? 10 साल के बाद। तो ऑप्शन ए यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। अभी चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 3, काजीरंगा राष्ट्रीय पार्क है। तो जो काजीरंगा राष्ट्रीय पार्क है तो ये भारत में किस स्टेट के अंदर है काजीरंगा राष्ट्रीय पार्क? तो ऑप्शन देखिए, उड़ीसा में, महाराष्ट्र में, असम में या इनमें से कोई नहीं। तो साथियों जो काजीरंगा राष्ट्रीय पार्क है तो ये है असम में। कहाँ पर? असम के अंदर काजीरंगा राष्ट्रीय पार्क है। तो ऑप्शन सी यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है ये। और एक बार सभी साथी वीडियो को LIKE जरूर कर देना। तो अभी चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 4, ऑपरेशन फ्लड से संबंधित है। तो जो ऑपरेशन फ्लड है तो ये किससे संबंधित है? तो साथियों ऑप्शन देखिए, option A Tamil Nadu, option B बाढ़ नियंत्रण, ऑप्शन सी दूध का आयात, ऑप्शन डी डेयरी विकास। तो जो ऑपरेशन फ्लड है तो इसका संबंध है किससे? डेयरी उद्योग से, यानी कि डेयरी विकास से इसका संबंध है। तकरीबन बच्चे इसके अंदर क्या करेंगे, बाढ़ नियंत्रण से इसका संबंध कर देंगे। तो ऑप्शन बी को इसमें यहाँ पर राइट करते हैं। तो साथियों जो ऑपरेशन फ्लड है तो इसका संबंध किससे? डेयरी विकास से। तो ऑप्शन डी यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। जो ऑपरेशन फ्लड है तो इसकी शुरुआत कब हुई थी? तो इसकी शुरुआत भारत के अंदर 1970 ईस्वी में हुई थी। तो आपको ये भी याद रखना, काफ़ी बार पूछ लिया जाता है कि ऑपरेशन फ्लड की शुरुआत कब हुई, तो इसकी शुरुआत हुई थी 1970 में। तो याद रखना इसको भी। अभी देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5, धान की खेती के लिए उत्तम मिट्टी कौन सी होती है? तो साथियों जो धान की खेती होती है तो धान की फसल के लिए सबसे अच्छी मिट्टी कौन सी होती है जहाँ पैदावार अच्छी होती है धान की? तो ऑप्शन देखिए, ऑप्शन ए सख्त मिट्टी, ऑप्शन बी काली मिट्टी, ऑप्शन सी दोमट मिट्टी, ऑप्शन डी लाल मिट्टी। तो धान की खेती के लिए सबसे बेस्ट जो सबसे बढ़िया मिट्टी होती है तो वो होती है दोमट मिट्टी। तो ऑप्शन सी यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा।
जैसे कि आपको पता है कि हरियाणा के अंदर ज़्यादा धान उगाए जाते हैं, तो हरियाणा की जो मिट्टी है तो वो दोमट मिट्टी है, इसलिए वहाँ पर धान की फसल अच्छी होती है। हरियाणा के अंदर करनाल के अंदर जो करनाल जिला जो हरियाणा के अंदर, तो उसको क्या है, भारत के अंदर धान का कटोरा भी कहा जाता है करनाल जिले को। वहाँ की मिट्टी कैसी है, दोमट मिट्टी, और वहाँ पर धान की बहुत अच्छी फसल होती है। तो अभी देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6, कौन सा भारतीय शहर हैवी इलेक्ट्रिकल से संबंधित है? तो भारत का कौन सा शहर है जो हैवी इलेक्ट्रिकल से संबंधित है? तो ऑप्शन देखिए, नागपुर, रायपुर, भोपाल, लखनऊ। तो साथियों जो भारत का सबसे बड़ा जो हैवी इलेक्ट्रिकल जो शहर है तो वो है भोपाल। कौन सा? भोपाल। तो ऑप्शन सी यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। भोपाल कहाँ पर है? ये मध्य प्रदेश यानी कि एमपी के अंदर है भोपाल। तो भारत का सबसे बड़ा हैवी इलेक्ट्रिकल शहर है। तो अभी देखें नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7, भारत में हरित क्रांति का श्रेय किसको जाता है? तो भारत में जो हरित क्रांति की शुरुआत हुई थी तो उसका श्रेय किसको जाता है? तो ऑप्शन देखिए, R Venkataraman, Sitakant Mahapatra, M S Swaminathan, option D है जयंत नार्लिकर। तो साथियों भारत में जो हरित क्रांति का श्रेय है तो वो जाता है एम एस स्वामीनाथन को। तो ऑप्शन सी यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। अभी चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 8, राणा प्रताप सागर संबंधित है। राणा प्रताप सागर किससे संबंधित है ये? तो ऑप्शन देखिए, सौर ऊर्जा से, सिंचाई से, नाभिकीय ऊर्जा से, जल विद्युत से। तो साथियों जो राणा प्रताप सागर है तो इसका संबंध है जल विद्युत से। तो ऑप्शन डी यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। और ये राणा प्रताप सागर ये कहाँ पर स्थित है? तो ये राजस्थान के अंदर ये स्थित है। कहाँ पर? राजस्थान के अंदर ये स्थित है। और इसका निर्माण कब किया गया था? 1970 में चंबल नदी पर। तो आपको ये पॉइंट्स याद रखने हैं। 1970 के अंदर चंबल नदी पर इसका निर्माण किया गया था और ये कहाँ पर स्थित है? राजस्थान के अंदर। और जो राणा प्रताप सागर है, जो इसकी क्षमता है बिजली उत्पन्न करने की, तो इसकी क्षमता है 172 मेगावाट। तो ये सब पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। कितनी? 172 मेगावाट। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अभी चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 9, पृथ्वी और सूर्य के बीच अधिकतम दूरी किस तिथि को होती है? तो साथियों जो पृथ्वी और सूर्य के बीच की जो दूरी है तो वो दूरी सबसे ज़्यादा किस तारीख को होती है? तो ऑप्शन देखिए, ऑप्शन ए 22 जुलाई, ऑप्शन बी 30 जनवरी, ऑप्शन सी 4 जुलाई, ऑप्शन डी 21 सितंबर। तो जो सूर्य है पृथ्वी से सबसे ज़्यादा दूर कब होता है? तो वो होता है 4 जुलाई को। तो ऑप्शन सी यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। अगर आपसे पृथ्वी और सूर्य के बीच की न्यूनतम दूरी पूछ ले, यानी कि सूर्य पृथ्वी के सबसे नज़दीक कब आता है, तो वो कब आता है? 3 जनवरी को। तो ये भी आपको याद रखना है। कब? 3 जनवरी को न्यूनतम दूरी होती है और 4 जुलाई को पृथ्वी से और सूर्य के बीच अधिकतम दूरी होती है और 3 जनवरी को न्यूनतम दूरी होती है। तो अभी चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
क्वेश्चन नंबर 10, गायत्री मंत्र किस पुस्तक से लिया गया है? तो गायत्री मंत्र है जो वो किस वेद से या पुस्तक से लिया गया है? तो ऑप्शन देखिए, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद या अथर्ववेद। तो साथियों जो गायत्री मंत्र है तो ये ऋग्वेद से लिया गया, तो ऑप्शन ए यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। तो अभी चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 11, हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है? तो हिंदी भाषा है जो ये किस लिपि में लिखी जाती है? तो ऑप्शन देखिए, option A Persian, option B Roman, option C Devanagari, option D Pali. तो जो हिंदी है तो ये किस लिपि में लिखी जाती है? तो ये देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। तो ऑप्शन सी यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर लेना इसको, याद रखना। जो हिंदी भाषा है तो ये किस लिपि में लिखी जाती है? तो देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। अभी देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12, ब्राह्मी लिपि को किसने स्पष्ट किया? तो जो ब्राह्मी लिपि है तो इसकी शुरुआत है, जो इसको इसका जन्मदाता है तो वो कौन है? तो ऑप्शन देखिए, option A James Prinsep, option B John Marshall, option C John Eckfleet, option D इनमें से कोई नहीं। तो साथियों जो ब्राह्मी लिपि है तो इसको स्पष्ट किया था जेम्स प्रिंसेप ने। जेम्स प्रिंसेप जो इसके जन्मदाता उसने इसकी शुरुआत की थी, और जो इसकी शुरुआत है वो कब की थी? 1837 में। जो ब्राह्मी लिपि इसकी शुरुआत कब की थी? 1837 में जेम्स प्रिंसेप के द्वारा इसको स्पष्ट किया गया। तो ऑप्शन ए यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। तो याद रखना, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। अभी चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 13, वाहनों के अग्रदीपों में किस प्रकार के दर्पण का इस्तेमाल होता है? तो साथियों जो गाड़ियों की हेडलाइट होती है तो उनको बनाने में कौन सा दर्पण है जो इस्तेमाल में किया जाता है? तो ऑप्शन देखिए, ऑप्शन ए समतल दर्पण, ऑप्शन बी अवतल दर्पण, ऑप्शन सी उत्तल दर्पण, ऑप्शन डी परोलीय दर्पण। तो जो गाड़ियों की हेडलाइट होती है तो उनके अंदर इस्तेमाल किया जाता है अवतल दर्पण। कौन सा अवतल दर्पण है जो गाड़ियों की हेडलाइटों में इस्तेमाल में किया जाता है? तो ऑप्शन बी यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। और जो साइड मिरर होते हैं गाड़ी के साइड मिरर, तो उनके अंदर कौन सा जो दर्पण होता है इस्तेमाल में किया जाता है? तो साइड मिरर के अंदर किया जाता है उत्तल दर्पण। कौन सा? उत्तल दर्पण। तो ये भी आपको याद रखना है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है कि गाड़ियों के जो साइड वाले शीशे होते हैं इनके अंदर कौन सा कौन सा दर्पण इस्तेमाल किया जाता है? तो उत्तल दर्पण, और हेडलाइट का पूछ ले तो अवतल दर्पण, और साइड मिरर का पूछ ले तो उत्तल दर्पण। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 14, किसी तुल्यकाली उपग्रह की पृथ्वी की सतह से ऊंचाई लगभग कितनी होती है? तो जो तुल्यकाली उपग्रह होते हैं तो इनकी पृथ्वी की सतह से ऊंचाई पूछी गई है कितनी होती है। तो सबसे पहले तो ये समझिए जो तुल्यकाली उपग्रह होते हैं क्या होते हैं। तो जो तुल्यकाली उपग्रह होते हैं ये होते हैं कृत्रिम उपग्रह। इनको आप संचार या संप्रेषण उपग्रह भी बोल सकते हो। क्या? संचार, संचार उपग्रह। तो इससे आप समझ सकते हो कि इनका काम क्या होता है। जो रेडियो, टेलीविजन या मोबाइल जो चलते हैं तो इन तक जो सिग्नल भेजते हैं तो वो होते हैं तुल्यकाली उपग्रह। तो इनको आप संचार उपग्रह भी बोल सकते हो।
तो ये इनकी जो पूछी आपसे पृथ्वी की सतह से इनकी ऊंचाई लगभग कितनी होती है? तो ऑप्शन देखिए, ऑप्शन ए छत्तीस हजार किलोमीटर, ऑप्शन बी तीस हजार किलोमीटर, ऑप्शन सी बयालीस हजार किलोमीटर, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो साथियों जो तुल्यकाली उपग्रह होते हैं इनकी पृथ्वी की सतह से ऊंचाई होती है लगभग कितनी? छत्तीस हजार किलोमीटर। तो ऑप्शन ए यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। तो अभी चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, किसी बिजली की इस्त्री को गर्म करने के लिए किस धातु का प्रयोग किया जाता है? तो जो इस्त्री होती है जब हम प्रेस करते हैं कपड़ों पर तो उस इस्त्री को गर्म करने के लिए कौन सी धातु का इस्तेमाल किया जाता है, कि कौन सी धातु लगाई जाती है उसको हम बिजली में लगाते हैं तो वो गर्म हो जाती है। तो ऑप्शन देखिए, ऑप्शन ए तांबा, ऑप्शन बी निक्रोम, ऑप्शन सी जस्ता, ऑप्शन डी टंगस्टेन। तो साथियों जो इस्त्री होती है तो उसके अंदर कौन सी धातु प्रयोग में की जाती है? तो वो की जाती है निक्रोम। तो ऑप्शन बी यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। जो बिजली की इस्त्री होती है उसको गर्म करने के लिए निक्रोम धातु का प्रयोग किया जाता है। तो अभी चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सूर्य के सबसे निकट कौन सा ग्रह है? तो सूर्य के सबसे निकट कौन सा ग्रह है? तो ऑप्शन देखिए, पृथ्वी, बुध, मंगल या शुक्र। तो साथियों जो सूर्य के सबसे निकट ग्रह है तो वो है बुध ग्रह। तो ऑप्शन बी यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। अगर सूर्य से सबसे दूर ग्रह कौन सा ये पूछ ले आपसे, तो सबसे दूर है कौन सा? वरुण ग्रह। निकट तो है बुध ग्रह और दूर है कौन सा? वरुण ग्रह, या इसको आप नेपच्यून भी बोल सकते हो। नेपच्यून, नेपच्यून ग्रह है जो ये सूर्य से सबसे दूर है। तो अभी चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, जंग से बचाने के लिए लोहे से बने पानी के पाइपों पर जस्ते की परत चढ़ाने को क्या कहते हैं? तो जो जंग से बचाने के लिए लोहे के जो पाइप होते हैं तो उनके ऊपर जो परत चढ़ाई जाती है तो उसको क्या कहते हैं? तो ऑप्शन देखिए, ऑप्शन ए जस्ते की परत चढ़ाना, ऑप्शन बी मिश्र धातु बनाना, ऑप्शन सी वल्कनीकरण, ऑप्शन डी यस्तीकरण। तो साथियों जो जंग से बचाने के लिए लोहे की पाइपों के ऊपर जो जस्ते की परत चढ़ाई जाती है तो उसको कहते हैं यस्तीकरण। तो ऑप्शन डी यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। अभी देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एटीन, यूरेनियम विखंड की सतत प्रक्रिया को जारी रखने में किस कण की जरूरत होती है? यूरेनियम विखंड की जो सही प्रक्रिया है उसको जारी रखने के लिए किस कण की जरूरत होती है? तो ऑप्शन देखिए, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन या पो-, पोजिट्रॉन। तो साथियों जो यूरेनियम विखंड है इसकी सही प्रक्रिया को जारी रखने के लिए न्यूट्रॉन की जरूरत होती है। कौन से कण की जरूरत होती है? न्यूट्रॉन की। तो ऑप्शन सी यहाँ पर आपका इसका राइट आंसर होगा। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, नोट कर लेना इसको। अभी चलते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, पेट्रोल की स्फोटक रोधी गुणवत्ता बढ़ाने के लिए निम्न में से किसे इस्तेमाल किया जाता है? तो पेट्रोल की जो स्फोटक रोधी गुणवत्ता इसको बढ़ाने के लिए किस चीज़ का इस्तेमाल किया जाता है? तो ऑप्शन देखिए, ऑप्शन ए ट्रेटा एथिल सीसा, ऑप्शन बी ट्राईमेथिल सीसा, ऑप्शन सी ट्राई एथिल सीसा, ऑप्शन डी ट्रेटा मेथिल सीसा। तो साथियों जो पेट्रोल की स्फोटक रोधी गुणवत्ता इसको बढ़ाने के लिए ट्रेटा एथिल सीसा इस्तेमाल में किया जाता है। तो ऑप्शन ए यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। जो पेट्रोल की स्फोटक रोधी गुणवत्ता उसको बढ़ाने के लिए ट्रेटा एथिल सीसा है वो इस्तेमाल में किया जाता है। तो अभी चलते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, नेहरू ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो नेहरू ट्रॉफी है जो ये किस खेल से संबंधित है? तो ऑप्शन देखिए, option A hockey, option B football, option C kabaddi, option D table tennis. तो नेहरू ट्रॉफी है भाई फुटबॉल से संबंधित, तो ऑप्शन बी यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। नेहरू ट्रॉफी का संबंध हो किससे है? फुटबॉल से। तो अभी चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, किसी कंप्यूटर में जोड़ने, तुलना करने और मिलाने के कार्य कहाँ होते हैं? तो कंप्यूटर के अंदर जो जोड़ने के, तुलना करने के और मिलाने के कार्य ये कहाँ पर होते हैं? तो ऑप्शन देखिए, option A CPU chip, option B floppy disk, option C hard disk, option D Smriti chip. तो कंप्यूटर के अंदर जो जोड़ने के, तुलना करने के और मिलाने के कार्य है वे होते हैं स्मृति चिप के अंदर। कहाँ पर? स्मृति चिप के अंदर। तो ऑप्शन डी यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। अभी देखिए next question, question number twenty two, Mona Lisa का सुप्रसिद्ध चित्र किसने बनाया था? तो मोनालिसा का जो चित्र है तो वो किसने बनाया था? तो ऑप्शन देखिए, option A Michelangelo, option B Leonardo da Vinci, option C Picasso, option D Van Gogh. तो साथियों जो मोनालिसा का सुप्रसिद्ध चित्र है तो बना था लियोनार्डो दा विंसी ने। तो ऑप्शन बी यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। अभी देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, वह प्रथम महिला कौन थी जिसने सात प्रमुख सागर तैरकर पार किए? तो भारत की कौन सी पहली महिला थी जिसने सात प्रमुख सागर जो उनको तैरकर पार किया था? तो ऑप्शन देखिए, option A Chandni, option B Bula Chaudhary, option C Mridula Rajeev, option D Priya Shanbhag. तो भारत की प्रथम महिला थी जो जिन्हें सात प्रमुख सागर उनको तैरकर पार किया था वो थी बुला चौधरी। तो ऑप्शन बी यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। जो बुला चौधरी है तो इसका जन्म कब हुआ था? 1970 में इसका जन्म हुआ था। और कहाँ पर हुआ था इसका जन्म? उगली, उगली के अंदर इसका जन्म हुआ था। उगली आप बोल सकते हो कलकत्ता के अंदर इसका जन्म हुआ था, पश्चिमी बंगाल के अंदर। तो याद रखना इसको, जो बुल्ला चौधरी इसका जन्म 1970 में उगली में हुआ था और ये भारत की पहली महिला थी जिसने सात प्रमुख सागरों को तैरकर पार किया था। तो ये क्या थी? तैराकी से संबंधित है बुला चौधरी, तो याद रखना इसको। और इसको भारत सरकार की तरफ से इसको कई पुरस्कार भी मिले, जैसे पद्मश्री पुरस्कार, अर्जुन अवार्ड, इन सबसे भी इसको सम्मानित किया गया है बुला चौधरी को। अभी चलते अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है तो इसकी स्थापना कब हुई थी? तो ऑप्शन देखिए, अठारह सौ पचासी ईस्वी, ऑप्शन बी अठारह सौ पचानवे ईस्वी, ऑप्शन सी अठारह सौ पैंसठ ईस्वी, ऑप्शन डी अठारह सौ नब्बे ईस्वी। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी अठारह सौ पचासी ईस्वी में। तो ऑप्शन ए यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। और जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है इसकी स्थापना किसने की थी? ए ओ अयूम, ए ओ ह्यूम इसके जन्मदाता है, यानी कि इसकी स्थापना किसने की थी? ए ओ ह्यूम ने 1885 के अंदर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना। तो अभी चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। Question number 25, poverty and un British rule in India पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये एक पुस्तक है poverty and un British rule in India, तो इसके लेखक कौन है? तो ऑप्शन देखिए, Annie Besant, Shashi Tharoor, Dadabhai Naoroji, option D है जयराम रमेश। तो जो ये पुस्तक है poverty and un British rule in India, तो इसके जो लेखक है तो वो है दादा भाई नारोजी। तो ऑप्शन सी यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। अभी देखिए next question, question number 26, arsenic का रासायनिक प्रतीक क्या है? आर्सेनिक क्या है? आर्सेनिक ये एक केमिकल है, तो इसका रासायनिक प्रतीक क्या है? तो ऑप्शन देखिए, option A A C, option B A S, option C A N, option D A R. तो आर्सेनिक है जो, तो इसका रासायनिक प्रतीक क्या है? ए एस। तो ऑप्शन बी यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। तो आर्सेनिक है, इसके खोजकर्ता कौन है? तो इसके खोजकर्ता है अल्बर्ट, अल्बर्ट माग्नुस, माग्नुस। तो इसके आर्सेनिक के जो खोजकर्ता है तो वो कौन है? अल्बर्ट माग्नुस। और इसका रासायनिक जो प्रतीक है तो वो है ए एस। तो याद रखना इसको, इसके खोजकर्ता का नाम भी याद रखना अल्बर्ट माग्नुस। तभी चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 27, अथर्ववेद डैश खंडों का संग्रह है। तो अथर्ववेद है वो कितने खंडों का संग्रह है? तो ऑप्शन देखिए, option A 1.5, option B 10, option C 15, option D 20। तो जो अथर्ववेद है तो ये 20 खंडों का संग्रह है। कितने? 20 खंडों का। तो ऑप्शन डी यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। अभी देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 28, C H three C H two O H सूत्र वाले यौगिक का नाम क्या है? तो जो ये रासायनिक सूत्र है C H three C H two O H, तो ये किसका रासायनिक सूत्र है? तो इसका नाम बताना आपको। ऑप्शन देखिए, option A acetic acid, option B ethanol, option C chloroform, option D methane. तो जो C H C H two O H है तो ये है एथेनॉल का रासायनिक सूत्र। तो ऑप्शन बी यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। एथेनॉल का जो सूत्र है वो क्या है? C H three C H two O H. याद रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। अभी देखिए next question, question number 29, martial art डम्बे किस महाद्वीप से संबंधित है? जो मार्शल आर्ट डम्बे है तो इसका संबंध किस महाद्वीप से है? तो ऑप्शन देखिए, option A Australia, option B Africa, option C America, option D Europe. तो जो मार-, मार्शल आर्ट डम्बे है तो इसका अफ्रीका महाद्वीप से संबंध है। तो ऑप्शन बी यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। जो मार्शल आर्ट डम्बे है तो इसका अफ्रीका महाद्वीप से इसका संबंध है। अभी देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30, डैश में स्थित भगवान अयप्पा के पवित्र उपवन में मकर विलक्कू उत्सव मनाया जाता है।
तो भाई जो भगवान अयप्पा है तो इसके पवित्र त्यौहार पर जो मकर विलक उत्सव मनाया जाता है तो ये कहाँ पर मनाया जाता है? तो ऑप्शन देखिए, option A Andhra Pradesh, option B Telangana, option C Karnataka, option D Kerala. तो आप सबको पता होगा जो भगवान अयप्पा है तो इसका मंदिर है वो कहाँ पर है? तो केरल के अंदर है। तो केरल में है अयप्पा भगवान का मंदिर। तो जो मकर विलक उत्सव है मनाया जाता है तो ये कहाँ पर मनाया जाता है? ये भगवान अयप्पा के पवित्र त्यौहार पर, तो ये केरल के अंदर मनाया जाता है। तो ऑप्शन डी यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। केरल में स्थित भगवान अयप्पा के पवित्र उपवन में मकर विलक्कू उत्सव मनाया जाता है। तो साथियों ये था हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन। आई होप आपको क्लास पसंद आई होगी। सभी क्वेश्चन बहुत ही सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट थे। अगर आपको क्लास पसंद आई तो जाने से पहले वीडियो पर एक प्यारा सा LIKE और चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लेना और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना। कल फिर मिलेंगे इसी टाइम इसी समय पर एक और नई महत्वपूर्ण क्लास लेकर। तब तक सभी साथियों को जय हिंद जय भारत। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं कल फिर। जय हिंद।